हाई अब्रीबन दिसे परवंट चर्मा फॉस्ट ऑफ जैन 2024 से हमने एक सिरीज शुरू किया था पॉर्टफोलियो को लेकर जहां पर हम फोकस करेंगे कि एक पॉर्टफोलियो का आप कैसे बिल्ड करते हैं कैसे पेशन्स बिल्ड करते हैं उसको शफल कैसे किया है तक किन फैक अब ही तक हमने 17% का रिटर्न हम अलड़ी ले चुके हैं आपर उसके बाद में अभी हमारा कोई लॉस नहीं हुआ है और अभी तक हमने कोई लॉस बुक नहीं किया है इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं कुछ टाइम से हम इसको फॉलो नहीं कर रहे हैं इस सिंपली मींस लास्ट के कुछ दिनों के अंदर मार्केट काफी रैटिक है और इस टाइम पे जबरदस्ती अपने पॉर्टफोलियो क आप डाउन करेंगे तो सिर्फ आप ब्रोकरिज जेनरेट करते हैं और नथिंग यल्स आपको वापिस से आना वहीं पर है आपका मार्केट राज़ा उपर से नीचे आएगा फिर से आप रिभाई करेंगे तो जब तो कोई मार्केट के एक क्लीर इंडिकेशन नहीं देती ह तब तक मैं कहूंगा आप से कि आपको जबरदस्ती है अपने पोर्टफोलियो कोई ऐसा स्टॉक है जैसे कई भर हम स्टॉक से निकाल देते हैं BPL स्टॉक हम ने निकाला हमने कुछ फर्टिलाइजर स्टॉक में निकाले थे तो वो स्टॉक जो परफॉर्म नहीं कर रहे है और उनका आगे ग्रोथ ऑपरचनुट नहीं नजर आ रही है उनको डेफिनेटल आपको निकालना चाहिए लेकिन कोई स्टॉक अल्मोस्ट उसी लेवल के आसपा स्ट्रगल कर रहा है उसी लेवल के आसपा स्ट्रेट कर रहा है सिंपल है कि वो कॉंसोलिडेशन फेज में है और यहां से वो भागेगा और यहां से वो भागेगा और जब तक अपने सपोर्ट लेवल के ऊपर रहता है तब तक मुझे को जल्दी से चेड़ते नहीं है तो उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और अगर आपने नया जॉइन किया है तो पुरानी वीडियो को आप एक व हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहला का अभी सब्सक्राइब अभी क्लिक किजिएगा बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिक्शन आपको मिलते रहे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलिबल है कुछ देमेट अकाउं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा तो जब आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ हमारे प्लेलिस्ट मिलेंगी उसमें हमारा जो प्लेलिस्ट है इस सीरीज को लेकर वो है लेट्स डबल यो मनी जब आप इसपे क्लिक करेंगे तो आज की वीडि अपडेट नहीं कर रहा हूँ, रीजन सिंपल है, अभी आपने देखा होगा, कुछ टाइम पहले जब हमने इसको लास्ट अपडेट किया था हूथ, I think 60-70,000 का हमारा लॉस चल रहा था, दो दिन पहले वापिस से हमारा पोर्टफोलियो ग्रीन हो गया था, in fact 2000 यह 4000 का प्रॉ पोर्टफोलियो हैं, उन तीनों में से, और यह चोथा यह है, तीनों में से एक पोर्टफोलियो इस टाइम पे ग्रीन है, और आपको मैं बताओं क्यों ग्रीन है, उसके इंदर मैंने सारे पैनी स्टॉक रखे हुए हैं, मतलब कोई भी स्टॉक जो 20-30 रुपे के आस-पास था, उनहीं को मैंने रखा हुआ है, उसमें से मैंने एक दो स्टॉक आपके साथ डिसकस भी किया है, जैसे हिंदुस्तान मूटर्स, उर्जा, और यह सारे स्टॉक उसी का पार्ट है, और इस टाइम पे वही परफॉर्म कर रहा है, बाकी मेरे तीनों पोर्टफोलियो, या तो जीरो के आसपास ट्रेड कर रहे है, या फिर एक से दो परसंट के बीच में वो इस टाइम लॉस के अंदर भी है, तो यहाँ पर टेन लाग रुपीज इंवेस्टेड है, तो इसलिए आपको देखेगा, यहाँ पर 1.79 है, बाकी में जादा अमाउंट है, तो वहाँ पर आप थोड़ा सा आड कर सकते हैं, 80GL का हम वेट कर रहे थे, लेकिन जादा स्टॉक नहीं है, सरफ 50,000 इंवेस्टेड है, तो ठीक है, भी होल्ड कर सकते हैं, बंदन बैंक का अल्मोस्ट on cost है, मुझे लग रहा है कि इससे हमें निकल जाना चाहिए, तो यह एक स्टॉक है, जो आप मंडे को हम यहां से एक्जिट कर लेंगे, उसके लावा फिन पाइप और PPL फार्मा यह लास्ट हमने डिसकस किया देखिए, सारे वही स्टॉक है जो हमने आपके साथ डिसकस किये थे, IRD यह फिर से हमने आड करना शुरू कर दिया है, Zometo हमने फिर से आड करना आप पास यह वही फंड है, जो हमने अर्न किया है, आपको याद होगा, अभी हम आपको यहां दिखाता हो, मैं देखेगा, यह हमने 1st Gen से शुरू किया है, तो 1st Gen से लेके अभी तक, यह हमने डेट रेंज है, जहां पर 1st Gen 2024 से लेके 2524 मतलब आज के दिन, 2nd of May तक हमने 2.75, exactly भही अमाउंट है, तो हमने 10 लाक से शुरू किया तो यह हमारा भी तक, अच्छा खासा profit है, अच्छा खासा profit है, अगर मैं पूरे अकाउंट को ऐसे ही मेंटेन करता रहोंगा, तो मुझे लगता है कि अराम से 25% के आसपास इस साल में, या फिर में थोगा सा और अच बुक किया था, अगर आप चेक करेंगे, तो मार्च में स्रफ हमने दो बार दो सी इस स्टॉक पे एड किया है, और आज हम 2 अले में से थी सबूरा आज म से उपने आर्व नहीं से ग्या है, तो आप समझ जाएगा, कि अभी जो भी मैं आप के साथ शेयर कर रहा हूं, उसमे transparency सेम है और यही चीज मैंने आपके साथ कहा भी था कि यार आप अपने portfolio में यह वाले stock add कर लेजएगा रतन पावर जैसे एक penny stock है उसके लावा सुजनोहल में थोड़ा सा हम add कर सकते हैं आने वाले उतकर small finance bank है इसको मैंने pick किया है तो यहां पर हम कहां पर entry लेंगे अभी entry इसमें नहीं आया है मैं आपको थोड़ा सा early share कर रहा हूँ जब इसको add करेंगे तो भी मैं आपको update करूँगा तो सरफ एक technical purpose के लिए आप इसको check कर लेजेगा और यह buy sell recommendation बिलकुल नहीं investment advice बिलकुल नहीं guys कोई भी trade अगर आप लेते हैं तो एक बार अपने financial advisor से सलाज जरूर कर लेजेगा तभी का आपको को trade लेना है अभी हमारे पास जो current में इसके पास में support निकल के आ रहा है that is coming around 50 तो हमारे पास यहां पर उतकर्ष में जो entry रहेगी that will be anywhere from 50 to 52 और याद रखें जब stock fall कर रहा होता है तो हम entry नहीं लेते हैं stock जब यहां पर आएगा और rise करना शुरू करें आपको 53 पे भी मिले चलेगा लेकिन जब stock rise करें तभी आपको enter करना है यहां पर जो यह moving average देख रहे हैं यह 10 और 20 का EMA है आप देखें अभी इसने recently ही यहां पर bearish crossover शो किया है इस type की crossover आपको मिलेगा जब राइज करेगा तो यह bullish crossover है तो उतकर small finance bank जब राइज करेगा तभी आपको इसमें अपनी position लेनी है और एक अपने आप बढ़ जाता है और जैसे पैसा double हो जाएगा तो मैं उसमें से अपनी position कट करके उसी पैसे को निकाल के दूसरे stock में डालूँगा यही तरीका होता है trading का और यही होता investing तो हम जैसे हमारे पास bullish crossover आएगा या फिर इसी line के आसपास आने के बाद में rectangle form करे राइज करें तभी मुझे stock में एंटर लेना है तब तक मैं तो और चुब बैटूँगा और फिलहाल के लिए मैं अपने portfolio को अभी नहीं touch कर रहा हूं कोई नए अपडेशन आएगा तो उसका मैं update आपको टेलिग्राम पर पोस्ट कर दूँगा और उतकर्ष में अगर हमें अभी इंटरी मिली तो मैं आपको टेलिग्राम पर जरू पोस्ट को जरू जरू जोन कर लिएगा तो यह हैं अभी latest update कोई नए अपडेट मैं इसमें आपको नहीं दे रहा हूं फिलाल के लिए तो स्टे टून और थोड़ा सा अमाउंट आइड करते रहेगा अच्छे स्टॉक हमने पे केव हैं और जैसी वह राइस करेगा इमिडेटल एक बोस्ट मिलेगा तो यह हैं हमारा लेटर सब्डेट टोन आपर पूर्फोली स्रीज मिलत अगली वीडियो में तिल एंट टेकर गाइस वाइस वाइस टेपाबाइट